Vighnaharta Ganesh Deva Gajanan इस बार आपके घर अकेले नहीं पधारेंगे। जी हाँ, इस बार वो पधारेंगे शिवलिंग लेकर, गाय लेकर और तो और अपने साथ मोर के साथ ही डमरू लेकर आएंगे। जी हाँ, इस बार गणेश देवा कुछ नए अवतार में नजर आ रहे हैं। यह जो नजारा है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ का है, जहां पर पहली बार गणेश चतुर्थी पर गणेश भगवान को नए अवतार में तैयार किया गया है। इस बार गणेश भगवान को डमरू, मोर, गाय के साथ ही शिवलिंग और सिंहासन पर तैयार किया गया है। यह जो नजारा आप देख रहे हैं लखनऊ शहर के सबसे मशहूर और पुराने मूर्ति बाजार लकड़ मंडी का है, जहां पर मशहूर मूर्तिकार राजकुमार इन दिनों गणेश देवा की तमाम मूर्तियां तैयार कर रहे हैं। लोगों ने एडवांस बुकिंग भी शुरू करा दी है और लोगों के ही खास आदेश पर गणेश भगवान को नए अवतार इन्होंने दिया है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, सबसे महंगी मूर्ति यही है जिसमें गणेश भगवान को डेकोरेट किया गया है हीरे मोती से। जी हाँ, आर्टिफिशियल हीरे और मोती का इस्तेमाल करके यहाँ पर मूर्ति को तैयार किया गया है। इसके अलावा लोगों के खास आदेश पर पहली बार गणेश भगवान यानी गजानन को मोर के साथ भी तैयार किया गया है। यहाँ के मशहूर मूर्तिकार राजकुमार से जब बात की गई तो उन्होंने बताया कि लोगों के ही खास आदेश पर इस बार गणेश भगवान को नया अवतार दिया गया है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, गाय के साथ गजानन यहाँ पर विराजमान है और यह भी लोगों के खास आदेश पर ही बनाया गया है। इसके अलावा मोर के साथ गजानन आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे। ये सभी नए अवतार लोगों के कहने पर ही इन्होंने तैयार किया है। इन मूर्तियों की कीमत भी तीन हजार रुपए से शुरू है और आठ हजार रुपए तक इनकी अंतिम कीमत है। गजानन अपने पिता शिवलिंग के साथ भी इस बार लोगों के घर पधारने वाले हैं, यानी पिता और पुत्र दोनों की ही पूजा इस बार लोग गणेश चतुर्थी पर करेंगे। सामने आप जो देख रहे हैं यह भव्य मूर्ति गणेश देवा की है और इसकी कीमत सात हजार रुपए से शुरू है, जबकि चौदह हजार रुपए तक इसकी कीमत गई है। सिंहासन पर यहाँ पर विराजमान है गणेश जी। पहली बार सिंहासन पर उनको लखनऊ में लाया जा रहा है। यही नहीं, डमरू पर भी गणेश जी इस बार लोगों के घर आएंगे, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं। हम ये जानना चाहेंगे 19 सितंबर की इस बार गणेश चतुर्थी है, तो आपके पास काफी तरह की मूर्तियां मैंने गणेश जी की देखी, क्या कुछ नया इस बार आप यूज कर रहे हैं, इको फ्रेंडली या कुछ और?
हाँ, इको फ्रेंडली बहुत सारे हैं और बहुत सारे गणेश जी सब इको फ्रेंडली ही हैं। इको फ्रेंडली की बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, क्योंकि जब से कोरोना काल आया तब से इको फ्रेंडली ही ज़्यादा मांगी जा रही हैं।
इको फ्रेंडली कैसे बनाते हैं आप लोग?
इको फ्रेंडली मतलब कच्ची मूर्तियों का पूरा सूख ढाल करके फिर उसको सुखाया जाता है। फिर उसके बाद पूरी तरह सूख जाने के बाद उसके बाद कलर किया जाता है। तो उसको विसर्जन करने में 10 से 15-20 मिनट में पूरा घुल जाता है। उस बिल्कुल 10 से 15 मिनट में, उससे ज़्यादा समय नहीं लगता।
पानी के अंदर पूरा घुल जाती है।
इसको ही इको फ्रेंडली बोलते हैं।
इस बार आपने गणेश जी की मूर्तियों को अलग अलग वाहन पे बैठाया है, इसके बारे में बता दीजिए।
अलग अलग वाहन पे इसलिए बैठा है, जैसे कि शिव जी के साथ हैं, पिता और पुत्र का रिश्ता है, और बहुत सारे जैसे कि मूषक वाहन पे हैं और मोर पे हैं, डमरू पे हैं, और राजगद्दी पे लाल बाग के राजा से कि बॉम्बे वगैरह में लाल बाग के राजा के नाम से प्रचलित हैं।
मोर पे है, डमरू पे।
इस वजह से उनको अलग अलग स्थान मतलब सिंहासन पे बैठा गया है।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, Local18।